हिमाचल प्रदेश में हो रही लगातार बारिश कहर बरपा रही है। सोलन जिला के कंडाघाट में बादल फटने के बाद जडौन गाँव में तबाही मची है। मिली जानकारी के अनुसार गाँव के दो घर और एक गौशाला भारी बारिश के कारण लैंडस्लाइड की चपेट में आ गए, जिसमें सात लोगों की मौत हो गई, जबकि दो लोगों को रेस्क्यू किया गया है, जिनका सायरी अस्पताल में इलाज चल रहा है। कंडाघाट के जडौन गाँव में एक ही परिवार के दो घर लैंडस्लाइड की चपेट में आ गए। बताया जा रहा है कि यहाँ एक ही परिवार के तेरह लोग रहते थे। लैंडस्लाइड के बाद ये दोनों घर मलबे में दब गए और परिवार के नौ लोग इसकी चपेट में आ गए। इसके बाद ग्रामीणों ने स्थानीय प्रशासन को इसकी जानकारी दी थी। ग्रामीणों ने प्रशासन के साथ मिलकर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया और सात लोगों के शव मलबे से निकाले, जबकि दो लोगों को रेस्क्यू करके अस्पताल भिजवाया गया है। स्थानीय प्रशासन के मुताबिक लैंडस्लाइड के कारण दोनों घर मलबे में दफन हो गए, जिससे जान माल का भारी नुकसान हुआ है। एक ही परिवार के सात लोगों की मौत से गाँव में मातम पसर गया है। सीएम सुक्खू ने ट्वीट करके दुख प्रकट किया है। गौरतलब है कि ये स्वास्थ्य मंत्री धनीराम शांडिल का गृह क्षेत्र है। उन्होंने भी एक ही परिवार के सात लोगों की मौत पर गहरा शोक व्यक्त करते हुए पीड़ितों को हर संभव सहायता पहुँचाने की बात कही है। Bureau report, ENTV.